बिहार के भागल पूर्जी लेके कहल गाउं की डियेसपी रेशो क्रिशना को अपने पती को IPS अधिकारी बनाने की सूजी फिर क्या था मैदम ने उन्हें IPS की वर्दी पहना दी और दोनों की वर्दी पहने मुस्कुराते हुए सेल्फी ले ली उन्होंने अपनी तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर करी और खुद अपने अपराद को कुबोल लिया और अब ये मामला पी एमो तक जा पहुचा है दरसल सोशल मीडिया पर रेनु कृष्णा की सेल्फी पोस्ट होते ही किसी ने उनकी फोटो को प्रधान मंत्री कार्याले भेज उसकी शिकायत कर दी शिकायत करता ने कहा कि SDPO रेशु कृष्णा के पती ने IPS की वर्दी कैसे पहनी रेशु कृष्णा का दावा है कि उनके पती IPS है और PMO में तनाथ है इसके बाद PMO ने बिहार पोलिस मुख्याले को शिकायत भेजी और रिपोर्ट मांगी PMO के रिपोर्ट मांगते ही बिहार पोलिस मुख्याले ने जाच शुरू करी जिसमें उन्होंने पाया कि SGPO के पती IPS ऑफिसर नहीं है सूत्रों के मुताबक भागलपूर के SSB ने जाच कर रिपोर्ट पुलिस मुख्याले को भेज दी और अब रेशु कृष्णा पर करवाही हो सकती है बतादें की सेना और पुलिस की वर्दी कोई अन्य व्यक्ति नहीं पहन सकता शर्स्त्र बल अधिनियम सरकारी गोपनियता कानून और भारतिय दंड सहिता में इसके खिलाफ कई प्रावधान है गोपनियता कानून की धारा छे में आम लोगो द्वारा पुलिस या सेना की वर्दी पहनने पर तीन साल की सजा और जुर्माने का भी प्रावधान है जबकि भांधवी की धारा एक सो चालिस में तीन महेने तक की जेल और जुर्माना हो सकता है SGPO रेशु कृष्णा पटना की रहने वाली है और एक तेज तरार अफसर है उन्होंने कई मामलो का खुलासा किया है लेकिन मामलो का खुलासा करने वाली मैडम के खिलाफ ही मामला बन गया है हाला कि बवाल मचने के पाद SGPO और उनके पती ने अपने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से IPS वर्दी पहने फोटो को हटा दिया है देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए मनी कंट्रोल हिंदी के साथ